मूवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि ओपेरा के लिए सब कुछ रेडी किया जा रहा है यहाँ पर एक बड़ी सी सिंगर होती है इसके स्टेज पर कोवे आ जाते है तो इससे बहुत ही चीट जाती है यह फिर चीट कर ही अपने होटेल में जा रही होती है जब बहार निकलती है तो इसके फैंस इसके पीछे होती है इसके फोटोस वेगरा हो निकालने जाती है इसका ध्यान नहीं होता तो रस्ते में इसका पेर एक गाड़ी किनी जा जाता है आज यह ओपेरा में नहीं गा सकती है तो एक बैक अप सिंगर होती है उसे फिरिकॉल आता है कि आज तुम्हें ओपेरा में गाना है इसे बिलिव नहीं होता इसे लगता है कि ये एक चोक है थोड़ी देर में इसकी एजेंट इसके पास आती है वो उसे एक गुड नूस देती है अब फोन करने वाला कौन था ये इसे मालूम नहीं है ये जो बैककप सिंगर है इसका नाम है बेटी ये नीज सुन कर बेटी बहुत ही परिशान हो जाती है वो अचानक घबराने लग जाती है वो कहती है कि मैं कैसे गा सकती हूँ अगर मैंने कुछ गड़बर कर दी तो बहुत बड़ी प्रॉलम हो जाएगी इसका जो रोल होता है ये मैगबेट का होता है मैगबेट का रोल एक बैड लग रिप्रेजन करता है उसके एजन कहती है कि तुम बहुत ही तुमने मेहनत किये इस रोल के लिए तुमारो confidence तुम lose मत करो तुम अच्छे से कर सकती हो तुमारे career के लिए ये बहुत ही बड़ा break हो सकता है वह फिर show का producer वेगराता है और इसे motivate करता है कि वह कर सकती है बेटी का boyfriend भी यहा होता है वो भी इसे motivate करता है ओपेरा start होता है और बेटी काना start कर देती है ये बहुत ही beautifully sing कर देती है ये बहुत ही सई से ये सब उपेरा ये show चल रहाता है तब हमें दिखता है कि ये जो hall है इसके corridor से एक आदमी चल रहा है ये सब से उपर के floor पर आ जाता है वहापर एक आदमी होता है जो से कहता है इसका murder रोय हक कर देता है ये करते वक्त एक बड़ा सा light वो नीची गिरा देता है ये incident होने के बाद सब लोग यहाँ डर जाते है ये जो show है ये disturb हो चुका है बेटी का producer उसे कहता है कि start कर दो तुम्हें कर सकती हो जब बेटी गाना start करती है तो सब लोग फिर से अपनी seats पर बेट जाते है जब इस show खतम हो चाता है तो उसका producer उसे congratulate करता है वो उसे कहता है कि तुम्हें लगा था कि Macbeth का role एक bad लग है पर आज जो incident हुआ है इसका ऐसा मतलब नहीं कि ये bad लग होता है ये सिर्फ एक accident था तुम इस सूपर स्टेशन में तुम्हें नहीं रहना चाहिए जिस original singer का पेर टूट गाया था ये इससे बहुत ही jealous हो चुकी होती है बेटी का बहुत ही show successful हो गया है तो अब बड़ी singer बन जाएगी सब उसे बहुत ही congratulations कर रहे होते हैं यहाँ पर एक suitwood में आदमी आता है और कहता है कि मैं तुम्हारा बहुत ही बड़ा fan हूँ बेटी का ये पहला fan है तो उसे बहुत ही अच्छा रगता है इसके लिए इसने एक fool लाय होता है बेटी एकसेप्ट करती है और कहती है कि क्या तुम्हें autograph चाहिए ये आदमी फिर उसे autograph ले रहा होता है तब इसे पुकार लिया जाता है ये actual में एक डिरिक्ट्व होता है बेटी अब इस पर रचीर जाती है उसे लगता है कि इसका autograph लेने के लिए नहीं आया था इससे पुछताच करने के लिए डिरिक्ट्व आया था ये बहुत ही embarrassed फिल करती है गुस्से में ये दारपन कर लेती है इसका boyfriend फिर इसे मिलने आता है वो उसे कहता है कि मैं बहुत ही last में तुम congratulations कर रहा हो अब तो तुम बड़ी singer बन चुकी हो उसे लगता है कि अब इन में दूरिया आ जाएंगी ये फिर बेटी को किस करता है यहाँ पर original जो singer थी वसमें बेटी का program देखा है उसके लिए वो एक gift भेज़ दिये इस gift के साथ एक note होती है और इसमें बेटी को snake पुकार दिये बेटी को जो gift मिला होता है ये दारू की bottle जैसा होता है इसे पता नहीं होता है कि ये क्या है तो इस सिंग में इसे डाल देती है अब हम देखते है कि जो serial killer है इसमें बेटी को डिवी पर देखा है इसके dress से वो obsessed हो जाता है इसका dress इसे पसंद नहीं आता रात में वो opera house में पहुच जाता है बेटी का dress इस रूम में होता है इसके आसपास बहुत सारे कववे cage में रखे हुए होता है killer फिवी बेटी का dress चीज देता है ये जो कववे थे इस killer को देखकर बहुत ही disturb हो जाते है ये अपने cage से बहार निकलते है और इस पर वो हमला बोल देते है ये killer बहुत सारे कववों को यहां मार देता है वहाँ पर कोई check करने के लिए आता है जल्दी से वहाँ से निकल भी जाता है इसके बाद हम बेटी और उसका boyfriend देखते है उसके boyfriend ने उसका uncle का एक बहुत बड़ा mansion होता है उसमें उससे live होता है ये उससे चाए coffee के लिए पूछता है ये चाए बणाने के लिए जब जा रहा होता है तो ये room lock हो जाता है बेटी के पास killer आता है बेटी को killer जकड लेता है उसके हाथ पे सब कुछ बान देता है ये killer इसे खड़ा करता है और एक पोल से बान देता है इसके आख के नीजे ये पींस लगाता है यानि कि ये जो सब करेगा ये उसे देखना पड़ेगा ये अपनी आइस क्लोज नहीं कर सकती है बेटी का बॉइफरेंड जब वहा आता है तो फिच्छे से आख कर किलर उसे मार देता है ये सब कुछ बेटी को देखना पड़ता है ये बहुत ही डर जुकी होती है इसे क्या करना है कहा जाना है इसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था ये किलर वहाँ से फिर मर्डर करकर निकल जाता है ये भागते भागते पेफोन तक आती है और ये मर्डर रिपोर्ट कर देती है टीवी शो का जो प्रोड्यूसर था इसे कॉल लगाती है ये दोनों गाड़ी में बात करते है प्रोड्यूसर उसे भुशता है क्या तुमारा बॉइफ्रेंड कैसा ट्रबल हुआ है ये बहुत ही डिस्टब होती है प्रोडूसर कहता है ये बेटी को कहता है जब बेटी उठकर देखने लग जाती है तो वहाँ से बाग गया होता है ये प्रोडूसर को घर जाना आता है तो बेटी को कह कर जाता है कि सब कुछ डोड सके है तुम बन कर लो तुम अंदर सेफ रहोगी बेटी अपने हौल में कुछ आदमी को देखती है उसे बहुत सस्पिशिस लगता है उस आदमी के साथ एक औरत होती है उसे पुछ थी है तुम यहां क्या कर रही हो यह औरत कहीथी है यह अब ज़रा जेन की सास लेती है और अंदर आ जाती है हमें बेटी के रूम में देखता कि वहाँ एक चालिया होती है इससे उसे कोई देख रहा होता है बेटी डिस्टब होकर रोने लग जाती है प्रोडूसर जब घर आता है तो उसके बहुत सारे रिव्यूस पेपरस में आये हुए होती है यह जो प्रोडूसर था यह होरर मुवीज डायरेक्ट करता था इससे ग बरा है इसके बारे में पूलिस पोस्ता है कि लास्ट टाइम तुमने कब उसे देखा था ज्यादा कुछ लोग उसके बारे में पता नहीं होता यह जो लोग यहां होते है तो यह सूपर स्टीशिस होते है इन्हें लगता है कि मेगबेद जो इस सिंगिंग ऑपेरा कर रहे ह एक कर्स्ट है इसे वज़े से यह सब हो रहा है जो आदमी मरा था इसको बेटी ने देखा था डिटेक्टिव को बेटी की इन्वेस्टेशन करने होती है पर वो कर नहीं पाता बेटी उसे आज मिलने पाती है बेटी जब ओपेरा पर आती है तब उसका अड्रेस खरा हो चुक करती है उसे जो सब उसके साथ हो रहा है यह सब बता देती है उसकी मैनेजर उसे कहती है कि पुलीस को तुम जल्दी से यह सब बता दो मिन्वाइल इसकी मैनेजर इससे मिलनी के लिए इसके घर आने वाली होती है बेटी फिर से उसके टेलर के पास आती है यह टेलर उसे कहत थी है और यह देख रही हुथी है तब जो killer था यह वहाँ पहुच जाता है यह बेटी को फिर से बांद देता है इसके आखो पर पर पींस लगा देता है यानि कि सब कुछ उसे देखना पड़े जब यह टेलर वहाँ थी है तो वो देख लेती है कि हाँ killer है वो बड़ी सी एक आयन लेती है और killer के सर पर डाल देती है यह वहाँ से भाग रही होती है तो killer उसे आयन से ही मारता है यह फिर killer को मार कर उसे बेहुच कर देती है यह जब उसका मास्क निकाल दी है तब वो बोलने वाले होती है कि यह कौन है तब यह killer इसका गला पकड़ लेता है जो killer का bracelet थ ये उसने निगल लिया था किलर इसके थोट से निकालता है बेटी को फ्री करकर फिर वो वहाँ से निकल जाता है अब हमें दिखता है कि बेटी के अपार्मेंट पर पुलिस ओफिसर उससे मिलनी के लिए आया है वो उससे कुछ क्वेशन पूछना चाता है पर उससे कुछ बात नहीं कर रही होती है इसका हाथ जब वो देखता है तो इन्जोइड है ये उसे लगता है उसे जबर्दस्ती पूछता है कि ये किसे तुम्हें हुआ है इसके बारे में सब कुछ इनफॉर्मेशन तुम मुझे दो पेटी उसे कहती है कि जो सब हुआ है इसके बारे में किसे से बात नहीं करना चाहती डिरिक्टू कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा तो यह सब कुछ उसे बोल दीती है वो क्या क्या कर रहा है कि इनकिन लोगों को उसने मार दिया है यह सब पर डिटेक्टू को पतर चल जाता है डिटेक्टू से कहता है कि तुम्हारे प्रोटेक्शन के लिए मैं एक पुलिस ओफिसर आज भीजूंगा तुम्हें जादा कुछ वरी करने की ज़रूत नहीं है उपेरा कि यहाँ टेलर का मर्डर हो चुका है वहाँ डिटेक्टू चला जाता है बेटी के आग को पेकलिफ हो रहे होती है तो आग में ड्रॉप्स वगरा डालती है यहाँ पर डिटेक्टू का फ्रेंड आ जाता है वो बेटी को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ आया होता है बेटी के आग में drop होते है पर उसका नाम सही होता है तो इसलिए उसे वो अंदर आने देती है इसे उसाइसे देखती नहीं ये फिर अपने meditation की जो CD होती है ये चालू कर देती है और realize करती है उसकी agent उसे मिलने आने वाली थी ये फिर वहाँ आ जाती है बेटी उसके साथ जो सब हो रहा है ये सब को जो से बताती है उसे protect करने के लिए पुलिस यहाँ आया हुआ है ये भी उसे बताती है इसकी agent फिर confused हो जाती है इसकी agent ने नीचे भी एक पुलिस officer को देखा था तो पुलिस officer कौन था अवे दोनों बहुत जी डर जाती है अब ये decide नहीं कर पाती कि घर में इनने रहना है क्योंकि जो direct to घर में आ चुका है वो सही का direct to है या नीचे जाना है अगर ये नीचे गई और killer रहा तो ये भी trouble में हो सकती है और घर में भी ये नहीं रह सकती है ये अंदर जाती है और किसी को phone करना चाहती है पर ये जो phone है ये डिरेक्टिव के room में है अगर वहाँ गई तो उने मार सकता है ये फिर decide करती है कि इने kitchen में छुप जाना चाहिए ये अपने आपको lock वेगरा कर लेती है ये जब kitchen में होती है तब इने सुनाई देता है कि जो उनके घर में है उसे कुछ message मिल चुका है ये अब दर्वाज़ा open करकर वहाँ से भाहर निकल जाता है ये डरते हुए कि kitchen से भाह पर होता है ये उसे अपनी identification दिखाता है अपना badge उसे दिखाता है बेटी की manager कही थी है कि ऐसा तो कोई भी वनवा सकता है वो सब बिलिव नहीं कर रही होती है ये इस डिटी का face देखती है ये उसे बोल दी है कि मैंने तुम्हें कहीं दिखा है अपना जहरा मुझे वो गन लेता है और इसको इस गन से मार देता है इसके आख पर ये बूरिट लगती है बेटी अब बहुत ही डर जाती है जो killer है वो उसे कहता है कि दर्वाजा ओपन कर दो वैसे भी मैं घर में आने ही वाला हूँ बेटी घर में बहुत ही डर जाती है और जो उसके पास होता है कि जो फर्स डिरिक्ट्व आया था ये सही का डिरिक्ट्व था इस डिरिक्ट्व के पास गन होती है बेटी ये गन उठा लेती है killer अब उसके पास आ रहा है तो उस पर गोलिया चलाए नहीं होती तो इस सही से ये निशाना नहीं लगा पाती है killer इसे अब मारने वा इसकी जालिया थी बेटी को यहाँ से वो बचा लेती है यह इस लड़की से बेटी बुच्छती है कि क्यों तुम यहाँ थी यह लड़की कहीती है कि मेरे पैंस जब भी जगडा करते है तब मैं यहाँ इस वेंट्स में आ जाती हूँ मैं हमेशा तुम्हें देखती रहती हूँ तुम्हारा वोइस बहुत ही ब्यूटिफुल है इस लड़की ने इसे हेल्प की है तो बेटी इसकी बहुत ही थैंक्फुल होती है यह लड़की बहुत ही क्लेवर है यसा उससे कहती है बेटी फिर अपने neighbor की घर से वहाँ से निकल जाती है बेटी अब अकिला नहीं रहना चाती है वो directly opera की यहाँ आजाती है यहाँ बहुत सारे लोग है तो उसे यहाँ कोई heart नहीं कर पाएगा यहाँ उसका producer भी होता है उसके producer को कहती है मैं स्टूरियों में सोने वाली हूँ यह producer कहता है कि तुम्हें जादा worry करनी कोई भी जरूत नहीं है मैंने एक तरीका ढूंडा है जिससे killer अब पकड़ा जाएगा अपना plan execute करने के लिए वो opera house में बहुत सारे changes कर रहा होता है रात में बेटी को इस सबना आता है इस सबने में भी killer जिस तरह से लोगों को मारता है इसी तरह से कोई मार रहा है यह उसे दिखता है बच्चपन से इसे यह सबने आते थे जो सब उसकी imagination थी वो actual में अप real हो चुकी है इसे बहुत ही डर चुकी होती है अपने manager को भी इसने बताया था पर यह कुछ figure out नहीं कर पाई थी आज रात हो safe रहती है कल opera start हो जाता है opera start होने के बाद पुरा hall से सुन रहा होता है यह बहुत यह अच्छा सा store चल रहा होता है तब इस stage में से एक बड़ा सा cage आ जाता है इसमें बहुत साए कवे होते है इन कवों को फिफरी किया जाता है यह पूरे hall में खुमते है एक कवे जो killer था इसको spot कर सकते है hall में सब जगा वो देखते है और इसके बाद इन्हें पता चल जाता है कि killer कौन है audience में जो derivative था यही killer था यह derivative पर जबग पढ़ते है उसकी आग दबोज लेते है इसकी एक पूरी आग खराब हो जाती है सब लोग जब भाग रहे होते है तब इसमें derivative भी भाग जाता है बेटी अपने रूम में आ जाती है उसके पास producer आता है producer कहता है कि मैंने killer को ढून लिया है मैं Joseph violence कर रहा हूँ तुम्हारे mother नहीं मुझे सिखाया है यह जो है यह उसकी mother का slew था killer Joseph करता है यानि कि लोगों को मारता है और बेटी को देखने के लिए मजबूर करता है इसी तरह से बेटी की mother लोगों को मारती थी और इस director को देखने के लिए मजबूर करती थी यह इसकी mother को बहुत ही पसंद करता था यह बोलता है कि जब मैंने तुम्हें देखा तुम तुम्हारी mother जैसी ही थी तुम्हारी voice perfect थी तुम्हारा चेहरा भी उसकी तरह ही है तुम बहुत ही अच्छी singer थी पर तुम्हें चांस ने मिल रहा था इसलिए मैंने जो man singer थी उसको भी इंजूर कर दिया डिरेक्ट्यू ने ही man singer का accident करवा होता है डिरेक्ट्यू बेटी से कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और उसका चेहरा खराब हो चुका है फो बेटी को एक gun देता है वो खेता है कि अब तुम्हें मुझे मारना है वो एक जगहा पर उसे point करनी के लिए बोलता है वो सब जगहा पर petrol डाल देता है अपने आपको जनाने लग जाता है बेटी भी उसे एक gun से shoot करते थी है बेटी बंदी हुए होती है तो वो अपने आपको गन से ही छोड़वा लेती है अब जो एक killer था, serial killer था जो डिरिक्ट्यू था, यह मर चुका है बेटी आप relaxed है और producer के साथ एक नई फिल्म हो करने वाली है यह फिल्म करने के रिए एक बहुत ही scenery भरी जगा पर वो आये है यहाँ पर बेटी अपने रोल के लिए prepare कर रही होती है और यह producer भी अपना काम कर रहा होता है तो भी news चल जाती है ट्रेट टू था, यह fire में नहीं मरा था इन्हें जो body मिली थी, यह एक पुतला था वो वहाँ से जल्दी भाग सके इसलिए उसने यह सब किया था बेटी इस रूम में नहीं होती, इसे प्रोडूसर यह news सुनता है प्रोडूसर को एक चिक सुनाई देती है यह जब देखनी के लिए जाता है तो उसकी जो मेड थी, यह मर चुकी है बेटी घर के बाहर ही होती है प्रोडूसर उसे जल्दी से कहता है कि यह से जल्दी तुम भाग जाओ किलर अभी भी जिन्दा है प्रोडूसर भी इसके बीचे भागी रहा हता है तब यह प्रोडूसर की चीखे इसे सुनाई देती है यह जो killer था यह producer को मारने लग जाता है बेटी को भी यह केट करकर रख सकता है पर बेटी smart होती है बेटी को मालूम है कि इस killer को सिर्फ बेटी का पैर चाहिए बेटी कहती है तुम जो सब कर रहे हो यह मेरे लिए कर रहे हो मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है कि जो तुम मेरे लिए कर रहे हो यह फिर killer के साथ आके चलने लग जाती है यह वहाँ पर दो wolf देखती है यह जो wolf है यह police के ही wolf होती है यह इस killer को भून रहे होती है जब killer distracted होता है तो एक बड़ा सा पतर उटाती है उसके सर में डाल देती है यह killer उसे मारने वाला होता है तो यह police वहा जाती है police उसे बचा लेती है police उससे पुछती है कि उससे तुम क्या बात कर रही थी बेटी कही थी है कि जो वो सुनना चाहता था यही मैं बोली थी इसके बात बेटी हमें फूलों को देखती हुँ दिखती है यह अपनी life के साथ अब आगे बढ़ सकती है इसका career भी अब अच्चे से हो चुका है तो इसके पास बहुत सारी opportunities भी अब है जो सब हुआ है यह पीचे छोड़कर आगे बढ़ना चाहती है यह movie यही end हो जाती है हम भी से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तबते के लिए thank you